असलाम अलाइकुम वीवर्स और आप सब लोग कैसे हैं उमेद करते हूं आप सब अच्छे होंगे तो आज मैं आप सबसे जो रेस्पी शेयर करने वाली हो ना वो रेस्पी चाय के लिए देखिए जो भी चाय लवर्स हैं जो नॉर्मली चाय पीते हैं अक्सर लोगों की आद आपको बहुत जादा ये रेस्पी पसंद आने वाली है आप ही को नहीं आपके घर में सबको पसंद आएगी तो चले इस रेस्पी को बनाना शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले मैं दिखा देती हूं यह अच्छा भी बनता है लोग भी इसका अच्छा रहता और बहुत ज कितना जादा खसता सॉफ्ट चले इस रेस्पी को बनाना शुरू करते हैं इस रेस्पी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहां पर कोई भी वरतन चाहिए हमें आटा गुनना है तो इतना बड़ा वरतन आप लेजेगा तो मैंने यहां पेक बाउल लिया है और अब मैं उ स्वात के अनुसार नमक और इसका बहुत जादा मार्केट वाला फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूं थोड़ा सा कसूरी मेथी कसूरी मेथी हो आपके पास आप तभी डालें वनना परिशान होने की जरूरत नहीं है ना डालें और अब मैं डालूंग इसमें आजवाईन तो सबके घर में अविलेबल होती हैं तो यह भी मैं डाल दूंगी आदा चोटा चमच दोनों मैंने क्रश करके डाल दिया है अब क्या करना है सबसे पहले हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे अभी मैंने इसको बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है अब मैं इसमें डालूंगी बहुत ही चोटी काटोरी मतलब बहुत ही चोटी भी नहीं है आप देख सकते हैं साइस इस काटोरी से दो काटोरी रिफाइन ओयल ये दो बड़े चमच ओयल होगा और देखिए इस इस नख में ऑईल के अम्हान árति रहे गारा मोईन परफेक्ट रहे हो तो मैंने इसको मिक्स कर लिया है इसका मोईन परफेक्ट है या नहीं ये देखने के लिए आपटे को लेजिए गा और शी우며 बंड आपली मैं प्न gemacht तोड़ा पानि आड करके ढआ लगा है कि अग्रम आब हमें्स को बहुत सॉफ्ट नहीं है अब्सक्tery घ्लांता भीन हरों मैं थोन को सब्सक्राइए और लोगां थोड़ा थोड़ा पानी अड़ करके मैंने इसको गूद लिया है और आप देख सकते हैं इसको मैंने कैसा रख था है बहुत ज़दा सॉफट भी नहीं है और बहुत ज़दा हाट भी नहीं है ऐसे ही हमें रखना है और अब हम रखेंगे रास के लिए 25 से 30 मिन लखा तहाँ तो अहीं है उतना कि रखा था अब हमारा अच्छे सें ऑब लेंगे देलखने रखेंगे हैं इसको अपने घालघे के जरुदने First पे लख दिया तो रखेंगे अब इसके हम लोईया बनाएंगे तो सबसे पहले सर्फेस पे हम इसको इस तरह से रखेंगे और फिर इसकी लोई बनाएंगे तो यहाँ पे हम सबसे पहले इसको कट करेंगे तो मैं यहाँ पे छे पार्ट में इसको डिवाइड कर रही हूँ तो यहां पर हमारी 8 लोई भी बनके तयार है, अब इसे बेलना है, तो चलिए फटा फट बेल भी लेते हैं, यहां पर देखे, मैंने इसको कवर करके रखा है, मैंने बाकी लोईयों को कवर करके गिले कपड़े से इसलिए रखा है, ताकि इसमें, मतब यह ड्राय ना हो और ब जखकर रखेगा, इसे क्या होगा, उपर का परद ड्राय नहीं होगा, और बहुत ही अच्छे से आप इसको बेल लेंगे, और अब हम इसे मैदा इस तरह से लगाते हुए, बेल लेंगे, बिल्कुल पतला हमें इसे बेलना है, तो यह देखे, मैंने इसको इतना पतला बेल यहां पर मैंने मैदा छेर का था, तो आप चाहें तो इसके जहां पर आटा भी ले सकते हैं, अब इसी तरीके से आप चाहें, तो सारी लोईया एक बार में भी बेल सकते हैं, या बेलते जाए और बनाते जाएं, तो अभी देखे, मैंने सारी रोटियों को बेल लिया है, अ और अभी चार चमच मैदा लेने के बाद मैं इसमें थोड़ा थोड़ा घी अड़ करके इसका पतला घोल बनाऊंगी यहां पे अगर आप मैदा नहीं लेना चाहते हैं तो आप यहां पे कौन स्टार्च भी ले सकते हैं विसे मैदा सबके घर में इसलिए अविलेबल होता है इसलिए मैंने कहा कि आप मैदा लें और अभी हम इसमें थोड़ा थोड़ा घी अड़ करके इसका पतला घोल बनाएंगे अगर आप यहां पे घी नहीं इस्तिमाल करना चाहते हैं तो आप यहां पे तेल भी इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन घी से जितने अच्छे रिजल्ट म अभी हम इसको शाइड में रखेंगे और हम रोटियों को लेंगे जो हमने बेला है और इस तरह से इस पे हम यह घ rud लगा देंगे लगा लिए हैं चार रोटी की लेयर मैंने रखी है और सबसे उपर में भी मैंने घी लगाना है तो अच्छे से मैं इस पे घी लगा लूँगी यहां पर मैंने अच्छे से घोल लगा लिया है जो मैंने मैदे और घीका बनाया था अब इसको फोल्ड करना है तो इस तरह से देखिए हम इसको फोल्ड करेंगे बिल्कुल हलके हाथ से फोल्ड करना है ज्यादा कस्क के दबा के नहीं इसको फोल्ड करिएगा इस तरह से सेट करते जाएगा और फोल्ड करते जाएगा तो अभी देखें मैंने इसको फोल्ड कर लिया है और अब बिल्कुल हलके हाथ से पहले हम इसको हलका हलका बिल्कुल इस तरह से दबाएगे हमें इसे बढ़ाना नहीं है बस इसे इतना प्रेस करना है कि परतें थोड़ा से चिपक जाए और यह एकदम ही ना खुल जाए तो मैंने अच्छे से इसको रोल कर लिया है और अब इसको कट करना है तो देखिए आप इस तरह से नाइफ से भी कट कर सकते हैं देखिए कितना गोल हमारा यह बन के तयार हो रहा है तो इसी तरीके से मैं सारे पीसे को कट करके तयार कर लूगी यहां भी हमें मोटे पीस नहीं रखने इस बात का भी ख्याल रखेगा वना परतें अच्छी से खुल के नहीं आएंगे और आपको फ्राइ करने में भी बहुत टाइम लगेगा तो देखें मैंने सारे पीसे को कट कर लिया है और मैंने सारे पीसे धागे से ही कट कियें आप देख सकतें कितने गोल हमारे बन के तयार हुए हैं सारे पूडियों को इस तरह से हम प्लेट पे रखेंगे एक के उपर एक नहीं रखना है सिंगल सिंगल पीसे इस त जवर कर देंगे और फिर हमें इसे閃 puff रखनेके लिए में ओलैक में 30 मिनटे दो रखने में इसे और कुछ द्धििन पर यहां पर गिल उकरा कार। आप यह उपस 건bold लुच आप में 30 मिनटे ञाने पर, मैं भी सब्छादव थे लिए और बेलने में problem ना create के बिलकुल freshly ये बेलने हम मतलब देखे अगर dry हो जाता हम इसे बेलते तो इसमें उपर से दरा रहे आती जो अच्छा नहीं लगता देखने में तो इसलिए मैंने इसको गीले कपरे से cover करके रखा था अब इस तरह से pieces को हम लेते जाएंगे और इसको हमें पतला पतला बेल लेना है तो आप क्या कर सकते हैं देखे या तो आप जितना आपको fry करना हो उतना बेलें अगर आपको सिर्फ उतना ही बेलना है और ये सारी पूरियों को नहीं बेलना है तो आप इस तरह से गीले कपड़ से ढखते रखें और अगर आपको सारी पूरियों को बेलना है तो आप सारी पूरियों को बेलते जाएं और फिर उसको गीले कपड़े से ढख दें तो मैं यहाँ पर क्या करने वाली हूँ, मैं इसे बेलती जाऊँगी और फ्राइ करती जाऊँगी, मतलब मुझे जितना फ्राइ करना होगा उतना ही मैं बेलूँगी, जब फ्राइ हो जाएगा तो मैं फिर और बेलूँगी, और इस दर्मियान आप इसको गिले कपड़े से दखके रखें, जैसा कि मैंने बताया है, बिल्कुल भी ड्राइ नहीं होना चाहिए, तो चलिए अब इसको फ्राइ करने शुरू करते हैं, और अभी देखें तेल बिल्कुल पर्फेक्ट गरम हो चुका है, तेल को हमें बहुत जादा हाई नहीं गरम करना है, इतना ही गरम करने से आपको यही अच्छा रिजल्ड मिलेगा, कि आपके लियर्स बहुत जादा अच्छी आती हैं, और जब आप इसे फ्रिज में रख देते हैं, तो और जादा अच्छी आने लगती है, तो अभी मैं इसको गोल्डन होने तक एकदम लो फ्लेम पे फ्राइ कर लूँग और बचे हुए पीसेस को भी मैं फ्राइ कर लूँगी, फ्लेम का आपको खास ख्याल रखना है, यहाँ पे फ्लेम आपको एकदम लो ही रखनी है, तेल एक बार गरम हो जाने के बाद, तो अभी देखें, यह हमारा पूरा हमने फ्राइ कर लिया है, बिल्कुल थंडा हो जा करते हैं एक से दो महीने के लिए और जब भी आप चाय पीने जाएं या आपको ऐसे ही खाने का कुछ दिल करें तो आप इसे खा सकते हैं, तो उम्मीद करते हूं आपको यह वीडियो पसंद आई होगी